सुमन की वग्या में आपका स्वागत है और मेरा प्यार बहुत इंट्रस्टिंग चीज बहुत ही असानी से घर में बैठे हुए बनाने के लिए बताना बता रही हूं वह उसका नाम है कॉयल स्टिक यहां जिसको मॉस्टिक भी कहते हैं जो आपको मनी प्लांट किया किसी भी इसको चड़ाने के लिए आप लोग लगाते हैं हम लोग और सिंगोनियम हो गया मनी प्लांट हो गया यहां बीटल लीव्स होगी जो पान का पत्ता होता है उसकी लिए यह देखिए यह जो हम जिसको हम एजिली कह देते हैं गार्डनर को बडंडा ले आई यह हमने मनी प्ल का है तो 100 का है इतने का है तो 200 का है इस तरह से मिलता है उसको मैं बहुत ईजिली घट पे बना लेते हूं जूट बैग हो यह नारियल जूट हो उसकी मदद से बनाते हैं तो आज मैं आपको नारियल जूट जो होता है फोई जिसकी मैंने नारियल के बाद जो हम शिलके निक आंज चो चिब दो चलिए शुरू करते हैं मौस्टिक क्याइस के बनेगी इसके लिए पहले यह देख लेते हैं हमें क्या क्या चाहिए हां लेकिन इससे पहले मैं काप लोगों से request करना चाहऊंगे कि इस ने भी मेरा चैनल सब्स्राइब कर लें और अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो उसके बाद में उसको लाइक भी करतीज़ेगा और कुछ कमेंट भी अगर करना यह हस्ट जो होती है,घर आप इसमें से & pitt नीखाल ले। जो इसके बात भी बन जाएगा क्योंकि क्या है। तो इसको हमें इस तरह से अलग लग करना पड़ता है जिससे की बहुत उड़ रहा था तो मैंने इसको इजी करने के लिए देखी क्या किया है इसको मैंने इस तरह से पानी में भिगो दिया ताकि मेरे पानी में थोड़ी दिर भी एक घंटा भी है रहने से क्या हुआ कि इस त तरों से मैंने सारा अलग कर लिया इसको अब क्या करना और क्या चाहिए यह देखिए आप थहली में सबजी ला रहे यह इस तरह से इसको काट लिया और यही वाली यही जो सबजी के थहली में j Candate आती है वो आपके इसको बातने में ने चाहेंगी तो आप इसपींल से आप easily बना पाएंगे और मेरे पास वैसे दूसरा कपड़ा भी है देखिए वह वह ग्रीन कलर का कपड़ा भी है अगर यह मुझे लग रहा है कि यह मेरे नेट छोटी होगी अगर यह छोटी होगी तो मैं ग्रीन वाला कि नेट लगा लूँगे तो चलिए स्टाट करते हैं तो देखिए नेक्स स्टेप यह रहेगा कि इस तरह से मैंने दो इसमें आपको देख पारे होंगे आप लोग दो कट लगा लिए इस तरह से इसके लिए मैंने कोई पेचकस या आप चाकू से मैंने तो एक पुराना चाकू रखा हुआ है, उसको गरम करके मैंने इस तरह से दो कट लगा लिए हैं, अब आपको क्या करना हैं, कोई भी धागा जो भी है आपके पास, उस धागे से आप देखिए, इसमें मैंने इधर गांट लगा लिए है, नॉट लगा के, और इधर इसको देंगे और इसको इस तरह से आप यह देखिए यह फिक्स हो जाएगा यह इस लिए कि है कि जब épo इस तारह से इसके ओपर लपेटेंगे तो मेरा यह देखिए अगर आप यह नहीं करेंगे, अगर आप यह नहीं करेंगे, तो यह बहुत ही ढिला ढाला सा रहेगा, और आपका मॉस जो है, वो निकलता रहेगा, तो इससे यह आपका टाइट बना रहेगा, अब यह करने के बाद, next step रहेगा, देखिए, इस तरह से हम इसको फैला लेंगे, अग के बाद हम इसको सारा लपेटेंगे, देखिए, इस तरह से हमें इसको लपेटना है, और इसको इस तरह से उपर से भी टाइट करके, और इसको इस तरह से लपेटते रहेंगे, जिससे की जो भी हमारे प्लांट के, हम जो भी प्लांट लगाएंगे, उसको इससे, क्योंकि यह बहुत ही रूट्स इसमें चली जाएंगी, तो इसको न्यूट्रियंट्स में मिलते रहेंगे, और बहुत इजीली हमारा प्लांट बहुत अच्छे से ग्रोव होगा, तो देखिए, इसको मैंने पूरी तरह से बांध लिया, इस नारियल जूट को, और उसके बाद ये जो मेरी थैली बच्ची हुई थी, जब मैंने इसको भी लगा लिया, यहां से देखिए, लेकिन प्रॉब्लम यह उरी है, कि इसको मैं यहां पर तो इसको टाई हो जाएग तो मैं सोच रही हूँ कि इसको यूस कर लिया जाए, इसको फार के, इस तरह से, मैं इसको लगाने की कोशिश करते हूँ, क्योंकि हमें बेसिकली लगाना तो नेट्टी है, ताकि हमारी वूट्स जो है, प्लांट के उसमें चली जाए, तो देखिए, एक तरफ तो मैं सोच इसी को लगा रहने देती हूँ, और एक तरफ यूवली नेट्ट, क्योंकि ये वली जो है, जो धूप से वेचने के लिए लगाई जाती है उपर, इसमें तो बहुत कम, बहुत दूरी पे हैं, तो इसमें रूट्स नहीं फस पाएंगी, इसलिए बाकी जगर पे मैं इसको लगा देती हूँ, इस नेट को, और इस से, इस तरह से, इसको मैं धागे से बांध के, और ये वना जो मेरा पटा हुआ है, ये भी कवर हो जाएगा, देखिए मैंने नेट काट लिये है, तो इसको जब मैं लगा कर से देखती हूँ, एही मेरी पूरी आ जाएगी, इसको मैं यहां से कट कर दीए हूँ, इसको मैं उतार दीए, उसको मैं कहीं और य्यूस करूंगी, कुछ और बनाने में, क्योंकि यहां से फटी हुई थी नहीं लग पाएगी तो मैं अब इसको ही लगाने की कोशिश करते हूं इस पर देखिए यह बता रहे तो कि इसमें कोको पिट भी है तो इससे फाइदा क्या रहेगा कि जब हमारी इसमें मानी प्लांट लगाएंगे कोई भी ऐरोप्लांट सिंगोनियम कोई भी लगाएंगे तो उसकी जड जो है रूट्स जो है इसमें जाएंगी तो उसको अपने आप न्यूट्रियंट्स मिलता रहेगा और यह मॉइस्टर को भी डिटेन करता है तो उनको पानी भी मिलता रहेगा और न्यूट्रियंट्स भ तो मैंने इसको सुचा, थोड़ा सा मैं इसको इस तरह से मोटा मोटा सुई धागे से ही सिल देती हूँ तो यह आपकी नेट के ओपर डिपेंड करेगा कि आपके पास कैसी नेट आपकी क्या रिक्वाइर्मेंट है तो देखिए इस तरह से यह पूरा सिल लेंगे अब सिलने के बाद देखिए इस तरह से यह आपने यह जो नीचे से जगह छोड़ी है यह इसको मिट्टी में दबाने के काम आजाएगी देखिए इस तरह से हमारी यह मॉस्टिक तयार हो गई है और हम इसको इस तरह फेक्स कर देंगे और इसमें अब हम प्लांट लगा देंगे बस आपको यह देखना है कि यह जब आप यह हस्क लगा रहे होंगे नादियल का तो बहुत इसको बहुत टाइप नहीं करना है काईट करने से क्या होगा कि आपकी रूड्स जो है इसमें नहीं जा पाएंगी और उनको यहां से नहीं मिल पाएगा तो अब देखिए यह वला मेरा प्रांट है इसको इस तरह से अब एक और बात आती है आपको लगाना कैसे है देखिए जब आप लगाते हैं तो आप यह द और अगर आप बिल्कुल साथ में लगा देंगे तो यह भी गीला रहने से इसकी रूट जो है वो रॉट हो जाएंगे और जल जाएंगे तो थोड़ी से इस से आपको दूरी इस तरह से मैंटेन करनी है और इस तरह से आपको अपना मनी प्लांट लगा देना और देखिए यह आप देख पा रहे होंगे जगा जगा पे इसकी रूट अपने आप यह देखिए यह रूट फॉर्म होती रहती है इसकी और वो अपने आप इसको पकड़ लेंगे इस तरह से आपका इसको यहां से हम बांदेंगे और जब आप बांदेंगे तो भी आप देख लीज़ेगा प्लांट को बांदेंगे हलके हाथ से बांदेंगे कुछ भी इसकी रूट प्रेस नहीं हो जाने चाहिए तो इस तरह से आपका मॉस्टिक तयार हो गया और आप अपना कोई भी मनी प्लांट इस पे लगा सकते हैं अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें शेयर करें ओके बाई फ्रेंड्स